इस मामले में अब से पहले तक वो सबको सफाई से डबल क्रॉस करके बेवकूफ़ बना चुकी थी, इसलिए खुद पर बहुत ज़्यादा यकीन हो गया था और खुशफहमी पाल बैठी थी कि उसे भी बेवकूफ़ बना देगी। उसका ये भ्रम तब टूटेगा जब रकम सहित खुद को बैंक से निकलते ही इंस्पेक्टर चमन लाल और उसके मातहतों से घिरा पाएगी। लिंक रोड का चौराहा आ गया था। विक्रम ने कार बाईं ओर घुमा दी। इन दोनों बैंक्स में कितनी देर लगेगी? कम से कम बीस मिनट तो लग ही जाएंगे। होशियार रहना, जरा सी भी चूक हो गई तो। हाँ, रीटा ब्रिंगेंजा से कोई चूक नहीं होगी, वो बात काट कर बोली। रीटा जो भी करेगी एकदम परफेक्ट करेगी। उसका स्वर गर्वपूर्ण था। होशियार रहने की ज़रूरत तुम्हें है, क्योंकि पुलिस को तुम्हारी तलाश है। मैं अपना ध्यान रखूँगा। जवाहर बिल्डिंग नज़र आने लगी थी। शैलजा बाहर देख रही थी। बिल्डिंग के सामने प्रवेश द्वार के दोनों ओर करीब तीस कारें खड़ी थीं। सामने से गुजरकर कार को दूसरी ओर रोक लेना, वह बोली। विक्रम ने सहमति सूचक सर हिला दिया। प्रवेश द्वार के सामने से गुजरते समय उसने देखा इंस्पेक्टर चमन लाल सादा लिबास में खड़ा अधीरतापूर्वक सिगरेट फूंक रहा था। उससे कुछ एक गज के फासले पर खड़ा एक आदमी कागज़ पर कुछ हिसाब लगा रहा था। वो भी पुलिस वाला ही था। बाकी पुलिस वाले कहाँ थे, विक्रम देख नहीं पाया। उसने सबसे आगे ले जाकर कार रोकी और इंजन बंद कर दिया। अंदर ही बैठे रहना, शैलजा ने कहा और उसका हाथ दबाकर अटैची सहित नीचे उतर गई। ड्राइविंग सीट पर बैठा विक्रम देखता रहा। वो अपने नितंबों में नपा तुला उतार चढ़ाव पैदा करते हुए शान से जा रही थी। चमनलाल ने उस पर उचटती सी निगाह डाली और फिर दूसरी ओर देखने लगा। वो अंदर चली गई। विक्रम के जी में आया कि वो अभी चमनलाल के पास जाकर खड़ा हो जाए, लेकिन फिर वो ये सोचकर रुक गया कि अगर चमनलाल ने शैलजा के कथित हत्यारे के रूप में उसे पहचान लिया तो सफाई देना मुश्किल हो जाएगी, इसलिए वो कार में रहकर इंतज़ार करता रहा। जवाहर बिल्डिंग के प्रवेश द्वार के दूसरी ओर खड़ी कारों में कुछ एक सेकंड्स पहले ही आकर रुकी अलका भार्गव के एम्बेसडर भी थी। वो विक्रम के कॉन्टेसा का पीछा करते हुए यहाँ पहुँची थी। विक्रम द्वारा अपमानित किए जाने के बाद उसके फ्लैट की सीढ़ियाँ उतरकर नीचे खड़ी अपनी कार की ओर जाती अलका विचित्र मनःस्थिति में फंसी हुई थी। उसने कल्पना तक नहीं की थी कि विक्रम उसके साथ इस ढंग से पेश आएगा। उसके व्यवहार पर अलका को गुस्से से ज़्यादा हैरानी हो रही थी। दरवाज़ा खोलते ही उसे देखकर चौंकने के बजाय वो उस पर बरस पड़ा था, मानो अलका ने वहां पहुंचकर बड़ा भारी गुनाह कर डाला था। शांत और शिष्ट स्वभाव वाले विक्रम के इस अजीब व्यवहार की ज़रूर कोई तगड़ी वजह थी। वो परेशान और बौखलाया हुआ सा लग रहा था और उसे फ़ौरन वहां से भगा देने के लिए धक्का देने जैसी बेहुदा हरकत तक उसने कर डाली थी।
विक्रम के इस व्यवहार की वजह वही औरत थी, जो कि या तो फ्लैट में ही थी या आने वाली थी, या फिर विक्रम उसे साथ लेकर कहीं जाने वाला था कि और ऐन वक्त पर वो आ पहुंची। अलका को याद आया कि विक्रम हैट पहने खड़ा था। इसका मतलब वो अकेला या उस औरत के साथ वाकई कहीं जाने वाला था। अपनी कार में सवार होती अलका ने देखा, विक्रम की कार फ्लैट के नीचे ना होकर करीब सौ गज दूर खड़ी थी, जबकि ऐसा करने की ज़ाहिरा तौर पर तो कोई वजह नहीं थी। अलका का शक और गहरा हो गया। उसने अपनी कार पास ही मोड़ पर ले जाकर इस ढंग से खड़ी कर दी कि विक्रम के फ्लैट के नीचे से नज़र वो नहीं आनी थी, लेकिन वो खुद विक्रम की कार को देख सकती थी। कुछ क्षणों के बाद विक्रम नीचे आया और सड़क पर दोनों ओर निगाहें दौड़ाकर वापस ऊपर चला गया। अलका समझ गई वो उसे ही देखने आया था। बमुश्किल दो मिनट बाद वो फिर से नीचे आया और इस दफ़ा उसके साथ स्कर्ट ब्लाउज़ पहने ब्राउन बॉब्ड हेयर वाली एक औरत भी थी। औरत के कंधे पर हैंडबैग था और बाएं हाथ में चमड़े की एक औसत साइज की बैग नुमा अटैची थी। वे दोनों विक्रम की कार की ओर बढ़ गए। अलका पहले तो चकराई, फिर पहचान गई कि औरत वही थी जिसकी फ़ोटोज़ उसने खींची थी। फ़र्क सिर्फ लिबास का, बालों के स्टाइल और मेकअप का था। उसके हाथ में अटैची देखकर अलका की उत्सुकता बढ़ गई। वो दोनों कार में सवार हो चुके थे। अलका ने चंद एक सेकंड और इंतज़ार किया और फिर कॉन्टेसा का पीछा करने लगी। सड़क पर ट्रैफिक काफ़ी था, इसलिए कोई दिक्कत उसे नहीं हुई। कोर्ट रोड पर विक्रम को पार्किंग स्पेस में कार पार्क करते देखकर वो करीब डेढ़ सौ गज पीछे ही रुक गई थी। फिर शैलजा को अटैची लेकर इमारत में जाते हुए और कुछ देर बाद अटैची सहित वापस आकर पुनः कार में सवार होते देखा तो उसका माथा ठनका। इस इमारत में सिंडिकेट बैंक की ब्रांच के बारे में अलका को भी जानकारी थी। उसके पापा का एक अकाउंट उसी ब्रांच में था और उसकी मम्मी की आधी ज्वेलरी भी वहीं एक लॉकर में रखी हुई थी। दोबारा कॉन्टेसा का पीछा करते हुए वो सोच रही थी, शैलजा अटैची लेकर उस इमारत में बैंक में ही गई थी। क्या उस अटैची में नोट थे जिन्हें वो बैंक लॉकर में रखने गई थी, या फिर लॉकर में नोट पहले ही रखे हुए थे, अब वो उन्हें निकाल कर लाई थी? फिर जब उसने लिंक रोड पर जवाहर बिल्डिंग के सामने विक्रम को कार पार्क करते देखा तो उसका ये शक और मजबूत हो गया। तो उसका ये शक और गहरा और मजबूत हो गया। इमारत के प्रवेश द्वार की उसी साइड में कार पार्क करने के बाद जब उसने शैलजा को फिर से अटैची सहित इमारत में दाखिल होते देखा तो उसका ये शक यकीन में बदल गया। इस इमारत के दूसरे और चौथे खंड पर लगे बैंक ऑफ बड़ौदा और केनरा बैंक के बोर्ड वो पहले ही देख चुकी थी। शैलजा विभिन्न बैंक के लॉकर्स से रकम निकालने आई थी और वो साठ लाख की वही रकम होनी चाहिए थी जिसके गबन और बाद में हुए कांड के बारे में वो अखबारों में पढ़ चुकी थी और जिसके बखेड़े में शैलजा और विक्रम बुरी तरह फंसे हुए थे। लेकिन वो अभी भी ये मानने के लिए तैयार नहीं थी कि विक्रम उस रकम को पाने के लालच में इस चक्कर तक फंसा हुआ था।
अलका की उत्सुकता अपनी चरम सीमा पर थी। उसे सारा सिलसिला बेहद दिलचस्प किसी ऐसे जासूसी उपन्यास जैसा लग रहा था जिसमें वो खुद भी एक पात्र थी। शायद अब ये सिलसिला अपने क्लाइमैक्स पर पहुंचने वाला था। इस विचार से रोमांचित अलका ने पहली बार नोट किया कि उसके बाईं और पाँच सात फुट के फासले पर सिर्फ एक नीली फिएट खड़ी थी, लेकिन दाईं ओर कोई तीसरे कारें थीं और उन्हीं में आखिरी कार विक्रम की कॉन्टेसा थी। अपनी उस स्थिति में कॉन्टेसा उसे नज़र नहीं आ रही थी। उसने बगल में खड़ी फिएट की ड्राइविंग सीट पर डेनिम की नीली जीन्स जैकेट पहने बैठे सिख युवक पर निगाह डाली। फिर गर्दन घुमाकर अपना सारा ध्यान इमारत के प्रवेश द्वार पर केंद्रित कर लिया। कॉन्टेसा की अगली सीट पर बैठे प्रतीक्षा करते विक्रम पर हर पल बड़ा भारी गुजर रहा था। शैलजा को गए अभी मुश्किल से दस मिनट हुए थे, लेकिन इमारत के प्रवेश द्वार की ओर देखते विक्रम को लग रहा था मानो पूरे दस घंटे हो गए थे। उसकी व्याकुलता प्रति पर बढ़ती जा रही थी। उसे लगा कि उसकी आशंका सच होने वाली थी। शैलजा कभी नहीं लौटेगी। उसे डबल क्रॉस करके वो जा चुकी थी। शैलजा को फंसाने के लिए जो चाल उसने चली थी वो कामयाब नहीं होगी। उस मक्कार और ख़तरनाक औरत से अभी तक कोई नहीं जीत सका था, वो भी नहीं जीत पाएगा। बेचैनी से सिगरेट फूंकते इंस्पेक्टर चमनलाल और प्रवेश द्वार की ओर ताकता विक्रम अपने विचारों में इस बुरी तरह खोया हुआ था कि बगल में आ रुकी पुलिस कार का आभास तक वो नहीं पा सका। एक बावर्दी अधेड़ पुलिस इंस्पेक्टर अपने दो मातहतों सहित पुलिस कार से उतरकर कॉन्टेसा की ओर बढ़ रहा था। इस ओर से पूरी तरह बेखबर विक्रम फौरन सजग हो गया। शैलजा अटैची सहित इमारत से बाहर आ रही थी। उसने पहली दो उंगलियों से वी बनाकर अपनी विजय का संकेत करते हुए हाथ हिलाया और मुस्कुराती हुई विपरीत दिशा में मुड़ गई। विक्रम चौंका, शैलजा जा रही थी। कॉन्टेसा की पैसेंजर सीट वाला दरवाज़ा जिससे शैलजा उतरी थी उसी तरह खुला हुआ था। किसी भी क्षण उतर कर भागने के लिए तत्पर विक्रम उसके जाते ही ड्राइविंग से उधर ही खिसक गया था। विक्रम नीचे उतरने ही वाला था कि कठोर स्वर उसे सुनाई दिया, ठहरो। विक्रम की गर्दन फौरन ड्राइविंग सीट वाली खिड़की की ओर घूम गई। पुलिस इंस्पेक्टर पर निगाह पड़ते ही उसका दिमाग घूम गया। तुम्हारा नाम विक्रम खन्ना है? कठोर स्वर में पूछा गया। विक्रम समझ गया, शैलजा चोट कर चुकी थी। इमारत के अंदर पब्लिक टेलीफोन से गुमनाम फ़ोन करके उसने पुलिस को उसके बारे में सूचित कर दिया था और उसे फंसाकर खुद भाग रही थी। क्या क्या बात है इंस्पेक्टर? उसने पूछा। नीचे उतरो। विक्रम के लिए एक एक पल बेहद कीमती था।
ठीक है, वो बोला। इंस्पेक्टर ड्राइविंग सीट वाला दरवाज़ा खोल रहा था। विक्रम तेज़ी से बाएं ओर झपटा और बाहर निकलकर इमारत के प्रवेश द्वार की ओर दौड़ पड़ा। इस चक्कर में उसका हैट सर से उतरकर नीचे जा गिरा था। तीनों पुलिस वाले भी कार का चक्कर काट कर उसके पीछे दौड़ पड़े। शैलजा अपनी मस्त चाल से चली जा रही थी। विक्रम का उस तक पहुंच पाना असंभव था। उससे पहले ही पीछे आते पुलिस वालों ने उसे पकड़ लेना था और इस चक्कर में उस मक्कार औरत को गायब हो जाना था। वो चमन लाल के पास पहुंचकर उसे शैलजा की ओर धकेलता हुआ बोला, उस अटैची वाली औरत को पकड़ो, रकम उसी के पास है, वो भाग रही है। चमन लाल एक संक्षिप्त पल के लिए हिचकिचाया और फिर अपने मातहतों सहित शैलजा की ओर दौड़ गया। तभी पीछे से भागकर आते एक पुलिसमैन का डंडा विक्रम के सर पर पड़ा और वो तौरा कर नीचे जा गिरा। तब तक शैलजा आखिरी सिरे पर खड़ी नीली फीड में सवार हो चुकी थी। फीड तेज़ी से बैक हुई, पीछे से आती दो कारों से टकराने से बाल बाल बची और फिर तोप से छूटे गोले की भांति दौड़ गई। मिचमिचाती आंखों से विक्रम सिर्फ इतना ही देख पाया, फिर उसकी चेतना जवाब दे गई। अलका भार्गव को अगर कोई बताता कि आज कुछ ही पलों में एक साथ इतनी सारी घटनाएं हो गईं तो वो शायद हरगिज़ यकीन ना करती, लेकिन अपनी आंखों से देखने के बाद उसे यकीन करना ही पड़ा। उसकी निगाहें इमारत से निकलती शैलजा पर जमी थी। वो अटैची लिए शान से बाहर आ रही थी। उसने मुस्कुराते हुए हाथ हिलाया था और फिर उधर ही मुड़ गई थी जिधर अलका की कार खड़ी थी। आशा के विपरीत दूसरी ओर विक्रम के पास जाने की बजाय उसे अपनी तरफ आता देखकर अलका को चकरा जाना पड़ा। इसी उलझन में फंसी अलका को विक्रम भागकर आता और पहले से ही प्रवेश द्वार के पास मौजूद एक आदमी से कुछ कहता दिखाई दिया। फिर दो अन्य आदमियों के साथ वो शैलजा की ओर भागा। तब तक विक्रम नीचे गिर चुका था और भागकर आते तीन पुलिस वालों ने उसे घेर लिया था। शैलजा अटैची सहित भागकर नीली फिएट में पिछली सीट पर जा बैठी थी और फिएट बैक होकर तेजी से दौड़ गई थी। अलका को ध्यान आया, शैलजा के इमारत से बाहर आते ही फिएट का इंजन स्टार्ट हो गया था। वो फौरन समझ गई कि शैलजा विक्रम को धोखा देकर रकम लेकर भाग रही थी और फिएट वाला उसी का साथी था। सहसा बिजली की भांति उसके दिमाग में विचार कौन था। पुलिस शैलजा को मृत और विक्रम को उसका हत्यारा समझ रही थी। अगर शैलजा भागने में कामयाब हो गई तो विक्रम कभी खुद को बेगुनाह साबित नहीं कर सकेगा। उसने एक पल भी व्यर्थ गंवाए बगैर इंजन स्टार्ट करके अपनी कार बैक की और उसी दिशा में दौड़ाने लगी जिधर फीट गई थी। अलका तेज़ रफ्तार ड्राइविंग में माहिर थी। कई बार कई कार रेस में इनाम भी जीत चुकी थी। जल्दी ही उसे दूर जाती फीट दिखाई देने लगी। उसने स्पीड और बढ़ा दी। तभी उसे पता चला कि एक पुलिस कार भी सायरन गुंजाती तूफानी रफ्तार से उसके पीछे आ रही थी। अलका और ज़्यादा उत्साहित हो गई और सावधानीपूर्वक लगातार एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ाने लगी।
लिंक रोड पुलिस स्टेशन में इंट्रोगेशन रूम में विक्रम एक स्टूल पर बैठा था। उसके दोनों हाथ पीठ के पीछे थे और उनमें हथकड़ियाँ लगी हुई थी। सेल के पीछे भाग में जहाँ डंडा लगा था, मोटा सा गोमड़ उभर आया था और जिसकी वजह से उसके सर में दर्द हो रहा था। उसके सामने मेज पर वही इंस्पेक्टर बैठा था और उसके दोनों मातहत पास ही खड़े थे। तुम्हारा नाम विक्रम खन्ना है? इंस्पेक्टर ने पूछा। हाँ, विक्रम ने जवाब दिया। तुम जवाहर बिल्डिंग के बाहर क्या कर रहे थे? इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं जानना चाहता हूँ कि मुझे यहाँ क्यों लाया गया है और हथकड़ियाँ क्यों लगाई गई हैं। कभी रामनगर गए हो? हाँ। जयनारायण जौहरी की विधवा शैलजा जौहरी को जानते थे? हाँ। आखिरी बार उससे कब मिले थे? जवाहर बिल्डिंग के बाहर बेहोश होने से पहले मैंने उसे नीली फिएट में भागते देखा था। इंस्पेक्टर ने उसे घूरा। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? बिल्कुल ठीक है। जवाहर बिल्डिंग के बाहर मैं उसी का इंतज़ार कर रहा था। वो बैंक्स में लॉकर में से रकम निकालने गई थी और फिर मुझे धोखा देकर भाग गई। उफ, इंस्पेक्टर हंसा। अगर तुम किसी नशे में नहीं हो तो ज़रूर पागलपन की हद तक वहम का शिकार हो गए हो। शैलजा जौहरी को बुधवार रात में उसी के मकान के बेसमेंट में शूट करके वहाँ आग लगा दी गई थी और ये दोनों काम तुमने किए थे, इसलिए तुम्हें शैलजा की हत्या के अपराध में गिरफ्तार करके यहाँ लाया गया है। मैं वहम का शिकार नहीं हुआ हूँ, बल्कि बल्कि आप सब लोग बड़ी भारी गलतफहमी का शिकार हो रहे हैं। कैसे? शैलजा के बेसमेंट में जो जली लाश बरामद हुई थी वो शैलजा की नहीं, निशा सिंह नामक एक औरत की थी, जिसे गलती से शैलजा की लाश समझ लिया गया था। शैलजा जिंदा है और साठ लाख की वो रकम भी उसी के पास है। बेहतर होगा कि मेरे साथ सर खपाई की बजाय आप लोग उसे ढूंढें। इंस्पेक्टर ने यूं उसे देखा मानो उसकी अकल पर तरस आ रहा था। देखो, जिस वक्त तुम्हें यहाँ लाया गया तुम बेहोश थे। हमारे एक हेड कांस्टेबल ने तुम्हें पहचान लिया था। उसने तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया है। तुम इसी शहर में पुलिस विभाग में ऐसा ही रह चुके हो। तो उसने उसके मुताबिक तुम एक होशियार अफसर थे, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ तुम तो निहायत बेवकूफ़ आदमी हो। तुम समझते हो तुमने जो बकवास की है उस पर यकीन कर लिया जाएगा और तुम छूट जाओगे। बेशक ये असलियत है, कहकर विक्रम ने पूछा। पुलिस हेडक्वार्टर्स के इंस्पेक्टर चमनलाल को आप जानते हैं? नहीं। उस आदमी को देखा था जिससे जवाहर बिल्डिंग के सामने मैंने बातें की थी? उसकी शक्ल मैं देख नहीं पाया। क्यों? वो इंस्पेक्टर चमनलाल था। मेरे कहने पर ही उस वक्त वो वहाँ मौजूद था, शैलजा जौहरी को रकम सहित पकड़ने के लिए। लेकिन तुम अचानक मेरी छाती पर आ चढ़े, इसलिए सब गड़बड़ हो गया और शैलजा भाग गई।
कहानी अच्छी गढ़ लेते हो तुम। ये कहानी नहीं है। अभी चमन लाल वापस आएगा तो तुम्हें सब पता चल जाएगा। तुम जानते हो, उस औरत की फ़ोटो कई बार अखबारों में छप चुकी है। अगर वो ज़िंदा है और खुलेआम घूम रही है तो उसे किसी ने पहचाना नहीं? वाह! अब उसे मेरे अलावा कोई भी आसानी से पहचान नहीं सकता। वो अपना हुलिया पूरी तरह बदल कर खुद को दूसरी औरत में तब्दील कर चुकी है। बाय the way, तुम्हारे पास क्या सबूत है कि उसकी हत्या क्या की जा चुकी है और वो हत्या मैंने ही की है? मैं ऐसे सबूत तो रामनगर पुलिस ही पेश करेगी। हम तो उनकी सूचना पर सिर्फ मदद कर रहे हैं। उन्हें तुम्हारे बारे में सूचित कर दिया गया है। तुम सब लोग जनता की निगाहों में पुलिस विभाग को मखौल बना रहे हो। बको मत, सच्चाई कड़वी लगती है, विक्रम ने कहा। खैर, पुलिस हेडक्वार्टर्स में फ़ोन करके ये मैसेज तो छुड़वा दो कि जैसे ही इंस्पेक्टर चमनलाल वापस आए उसे यहाँ भेज दिया जाए। इंस्पेक्टर ने अपने एक मातहत को फ़ोन करने भेज दिया। तुम कहते हो शैलजा जौहरी ज़िंदा है और तुमने इंस्पेक्टर चमनलाल को उसके पीछे भेजा है। मान लो वो औरत चमनलाल से बचकर भागने में कामयाब हो जाती है, तब तुम कैसे साबित करोगे कि वो ज़िंदा है और तुमने उसकी हत्या नहीं की? उस सूरत में तुम लोग ही कैसे साबित करोगे कि वो मर चुकी है, उसकी हत्या की गई थी और वो हत्या मैंने ही की थी? अगर तुम बराबर अखबार पढ़ते रहे हो तो इस बारे की जा, इस बारे की जानकारी तुम्हें ज़रूर होगी कि तुम्हारे खिलाफ कई ऐसे सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस हैं जो अपने आप में ठोस सबूत का दर्जा रखते हैं। मानता हूँ मानता हूँ, लेकिन जब तक शैलजा जौहरी की लाश बरामद नहीं होती और फिर उस लाश की पक्की शिनाख्त नहीं हो जाती, तब तक अदालत में निर्विवाद रूप से ये भी साबित नहीं किया जा सकता कि वो वास्तव में मर चुकी है। बाय the way, जो जली हुई लाश मकान के मलबे से बरामद हुई थी उसका क्या हुआ? आज सुबह ही उसका अंतिम संस्कार कर दिया गया है। क्या वो वाकई इतनी बुरी तरह जल गई थी कि शिनाख्त कर पाना मुश्किल था? हाँ। और लाश के पास से कोई ऐसी चीज़, मतलब घड़ी, अंगूठी, चेन, चाबियाँ वगैरह भी नहीं मिली जिससे इस बारे में कुछ पता लगाने की कोशिश की जा सके? ये मैं नहीं जानता, कहकर इंस्पेक्टर ने पूछा, क्या तुम बताओगे तुम्हारा इन सब से क्या ताल्लुक़ है? ज़रूर बताऊंगा, लेकिन पहले मैं ये जानना चाहता हूँ तुम सीधे जवाहर बिल्डिंग पहुंचकर मेरी छाती पे कैसे जा आ चढ़े? तुम्हें कैसे पता चला कि मैं वहाँ मिलूँगा? हमें गुमनाम फ़ोन करके तुम्हारे बारे में टिप दी गई थी। कॉल किसने रिसीव की थी? मैंने। क्यों? बता सकते हो वो कॉल किसी आदमी ने की थी या औरत ने?
आवाज़ तो आदमी की लगती थी, लेकिन अगर वो कोई औरत थी शायद, और आवाज़ बदल कर बोल रही थी। वो औरत ही थी, शैलजा जौहरी। उसने जवाहर बिल्डिंग के अंदर किसी पब्लिक टेलीफोन से फ़ोन किया था तुमको। इंस्पेक्टर ने प्रतिवाद नहीं किया। विक्रम ने संक्षेप में उसे बता दिया कि शैलजा जौहरी फ्लैट में उसके साथ रही थी। इंस्पेक्टर ने विक्रम से उसके फ्लैट की चाबी लेकर अपने दो मातहतों को हिदायतें देकर वहाँ तलाशी लेने के लिए भेज दिया। विक्रम जानता था कि फ्लैट में शैलजा के पुराने कपड़ों समेत और भी कई ऐसे सबूत मिलेंगे कि वहाँ उसके साथ कोई औरत रह रही थी और वो औरत शैलजा ही थी। ये पॉलीथीन के उन दो प्रिंटेड खाली बैग से जिनमें शैलजा सुबह कपड़े, सैंडल वगैरह खरीद कर लाई थी, उस दुकानदार पर पूछताछ करने में साबित हो ही जाएगा। लेकिन करीब पौना घंटे बाद फ़ोन पर जो सूचना दी गई उससे विक्रम को बौखला कर रख दिया। वहाँ शैलजा की कोई चीज़ नहीं मिली। उसकी मैक्सी, सलवार सूट, पुराने सैंडल वगैरह सब गायब हो चुके थे। पॉलीथीन के वो बैग भी नहीं थे। हेयर डाई, स्किन लोग लोशन, उन सब की शीशियाँ भी वहाँ नहीं मिली। और इन सबसे बड़ी बात थी कि लिपस्टिक के निशान लगा सिगरेट का एक टुकड़ा तक भी पूरे फ्लैट में नहीं मिल सका। कुल मिलाकर शैलजा का फ्लैट में रहे होने का मामूली सा भी चिन्ह वहाँ मौजूद नहीं था। विक्रम समझ गया, फ्लैट से निकलने से पहले जब वो बाथरूम में शेव कर रहा था, शैलजा ने अपनी वहाँ मौजूदगी के सारे निशान सफाई से मिटा दिए थे। तमाम चीज़ें समेट कर नीचे कूड़ेदान में फेंक आई थी। और यही वजह थी कि शैलजा ने ऐन वक्त उसे शेव की याद दिलाकर एक प्रकार से जबरन बाथरूम में बंद होने को मजबूर कर दिया था। अपनी ओर से मामूली सी भी कहीं कोई चूक उस औरत ने नहीं की थी। विक्रम ने इंस्पेक्टर को यकीन दिलाने की कोशिश की, लेकिन इंस्पेक्टर ने साफ कह दिया कि अपना गुनाह छुपाने के लिए उसने मनगढ़ंत कहानी सुनाई थी। मेरी बात मानो, इंस्पेक्टर बोला, और तुम अपना जुर्म का इकबाल कर लो। मैंने कोई जुर्म नहीं किया। तुमने शैलजा जौहरी की हत्या की थी। शैलजा मरी नहीं, जिंदा है। बस अब ये राग अलापना बंद कर दो, वरना तुम्हारे साथ सख्ती करनी पड़ेगी। तुमने कहा था वो फ्लैट में तुम्हारे साथ रही थी, लेकिन वहाँ ऐसा कोई सबूत नहीं मिला। तुम कहोगे कि सबूत उसने मिटा दिए थे, लेकिन मैं इस बात पर यकीन नहीं करूँगा। लेकिन मैं इस पर यकीन नहीं करूँगा, और इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि ये तुम्हारा एक और झूठ होगा। इंस्पेक्टर यूँ कह रहा था मानो किसी ज़िद्दी स्टूडेंट के खिलाफ शिकायत मिलने पर टीचर उसे समझा रहा था कि अपनी गलती मान लेने में ही उसकी भलाई थी।
असलियत ये है कि शैलजा जौहरी मर चुकी है और तुमने उसकी हत्या की है। शैलजा को आखिरी दफ़ा रामनगर में उसकी हवेली के पीछे बुधवार रात में एसआई गुप्ता ने उस वक्त देखा था जब उसने शैलजा जौहरी के चेहरे पर रोशनी फेंकी थी। तभी तुमने गुप्ता के सर पर प्रहार करके उसे बेहोश कर दिया था और फिर तुम शैलजा जौहरी के साथ हवेली में चले गए थे। वहाँ से मिसेस जौहरी ने साठ लाख रुपए की वो रकम निकाली जिसका गबन उसके पति ने किया था। फिर तुमने मिसेस जौहरी को बेसमेंट में जाकर शूट कर दिया और अपने जुर्म को छुपाने के लिए और पुलिस को गुमराह करने के लिए आग लगाकर वहाँ से भाग आए। मगर तुम्हारी ये चाल कामयाब नहीं हो सकी। अलबत्ता पुलिस के घेरे से निकलकर भागने में कामयाब तुम ज़रूर हो गए। और यही वजह थी कि कई घंटे बाद जब पेट्रोल पंप पर राकेश महाजन की कार में एसआई ठाकुर ने तुम्हें देखा तो तुम अकेले थे। कार की पिछली सीट पर सिर्फ एक अटैची थी जिसमें यकीनन साठ लाख रुपए की वो रकम थी जो तुमने मिसेस जौहरी से छीनी थी और जिसकी वजह से तुमने उसका मर्डर किया था। अगर मिसेस जौहरी को तुमने बेसमेंट में शूट नहीं किया था और हवेली में आग लगाने के बाद भी वो जिंदा थी तो तुम्हारे साथ ही वहाँ से भागी थी, तो उस वक्त पेट्रोल पंप पर तुम्हारे साथ वो क्यों नहीं थी? विक्रम ने जवाब नहीं दिया। वो जानता था कि उसके जवाब पर इंस्पेक्टर को यकीन नहीं आएगा। राकेश महाजन और कामिनी महाजन नामक भाई बहन ने पुलिस को बताया कि उस हंटिंग एंड फिशिंग कैंप में तुमने जबरन उनसे उनकी रिवॉल्वर छीन ली थी। फिर उन दोनों की खासी ठुकाई करने के बाद उसी रिवॉल्वर के दम पर उनसे उनकी कार भी ले ली और मिसेस जौहरी को साथ लेकर वहाँ से भाग लिए। उन दोनों भाई बहन को भी उस रकम की पूरी जानकारी थी। उन्होंने बताया कि तुम उसी रकम की वजह से शैलजा के साथ चिपके हुए थे। कामिनी महाजन ने शैलजा की मौत का पता चलने से पहले ही दावे के साथ बताया था कि उस रकम की वजह से तुम दोनों में से कोई एक दूसरे की हत्या कर देगा और तुमने उसके दावे को सच करके दिखा दिया। क्या इस बात से भी इनकार करते हो कि तुमने राकेश महाजन से उसकी रिवॉल्वर नहीं छीनी थी? नहीं, लेकिन फिलहाल लेकिन को तुम रहने दो। इंस्पेक्टर हाथ उठाकर उसे रोकता हुआ बोला, हवेली के मलबे से शैलजा जौहरी जौहरी की जली लाश के अलावा एक रिवॉल्वर भी बरामद हुई थी। पोस्टमार्टम किए जाने पर लाश से बत्तीस कैलिबर की दो गोलियां निकाली गई थी और बैलिस्टिक एक्सपर्ट ने रिवॉल्वर की जांच करने पर अपनी रिपोर्ट में बताया है कि वो दोनों गोलियां उसी रिवॉल्वर से चलाई गई थी, यानी वो रिवॉल्वर मर्डर वेपन था। फिर मौका वारदात पे ही फेंक दिया गया था क्योंकि तुम्हें यकीन था मलबे से रिवॉल्वर बरामद नहीं हो सकेगी। वो राकेश महाजन की वही लाइसेंस रिवॉल्वर थी जिसे तुमने उससे छीना था। क्या तुम अब भी इनकार करोगे कि मिसेस जौहरी की हत्या तुमने नहीं की थी?
इससे पहले कि विक्रम जवाब देता, दरवाजे पर हौले से दस्तक दी गई। यस, कम इन, इंस्पेक्टर ने कह दिया। अगले ही क्षण जो आदमी भीतर दाखिल हुआ, उस पर निगाह पड़ते ही विक्रम का मुंह सूख गया। आगंतुक कड़ी निगाहों से उसे घूर रहा था। वो वही एसआई था जिससे बीच पर विक्रम की मुठभेड़ हुई थी। इंस्पेक्टर मुस्कुराया। ये एसआई सुखदेव सिंह है, उसने कहा और फिर विक्रम से पूछा, इसे पहचानते तो होंगे? हाँ, विक्रम फंसी सी आवाज़ में बोला। गुड, अब पहले इसे कहाँ देखा था? बीच पर। सुखदेव, इंस्पेक्टर ने एसआई से पूछा, क्या ये वही आदमी है जिसे बीच पर हमला करके तुम्हें बेहोश कर दिया था? यस सर, सुखदेव ने जवाब दिया। इसने क्यों तुम पर हमला किया था? मिसेज जौहरी के हत्यारे का जो हम हुलिया हमारे पास था, सुखदेव बोला, उसके आधार पर मैंने हत्यारे के रूप में से पहचान लिया था, इसलिए ये मुझ पर टूट पड़ा और मुझे बेहोश करके भाग गया। ठीक है, जा सकते हो तुम। सुखदेव सिंह ने जलती निगाहों से विक्रम को घूरा और बाहर निकल गया। इंस्पेक्टर पुनः विक्रम से मुखातिब हुआ। सुबह करीब पाँच बजे तुम सुनसान बीच पर रेत के एक टीले पर पड़े सो रहे थे। मैं जानना चाहता हूँ क्यों? विक्रम के पास इसका कोई माकूल जवाब नहीं था, इसलिए वो चुप ही रहा। क्या ये सच है मिसेज जौहरी एक बेहद खूबसूरत औरत है? इंस्पेक्टर ने पूछा। हाँ, विक्रम कठिन स्वर में बोला। और वो शराब भी बहुत पीती थी? हाँ। हाँ, मर्दों की सोहबत की शौकीन भी थी? ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैंने सुना है कि वो ऐसी ही औरत थी। अब सवाल ये पैदा होता है, बकौल तुम्हारे, अगर वो तुम्हारे फ्लैट में मौजूद थी तो फिर तुम उस जैसी औरत के साथ आराम से फ्लैट में रात गुजारने के बजाय बीच पर क्यों सो रहे थे? ख़ास तौर पर उस सूरत में जबकि तुम भी जवान और तंदुरुस्त हो। इस उम्र में तो आमतौर पर लोग एक मौके की तलाश में रहते हैं और हाथ आए मौके को छोड़ते नहीं। मैं उस किस्म के लोगों में से नहीं हूँ, एक शरीफ आदमी हूँ। शरीफ आदमी, वाह! अपना फ्लैट छोड़कर शरीफ आदमी रात में बीच पर सोने नहीं जाते। तुम अपने फ्लैट से इसलिए भाग आए थे क्योंकि तुम जानते थे पुलिस तुम्हें तलाश कर रही है। अपने एहसास जुर्म की वजह से फ्लैट के एकांत में तुम घबरा रहे थे और साथ ही तुम्हें डर था कि पुलिस कभी भी वहाँ पहुँच सकती थी और वहाँ से बचकर भाग पाना तुम्हारे लिए नामुमकिन था, इसलिए तुम बीच पर जाकर सो गए क्योंकि पुलिस ने तुम्हारी तलाश में वहाँ नहीं पहुँचना था। बंद फ्लैट के एकांत के बजाय तुमने अंधेरे, सुनसान और खुले बीच को अपने लिए ज़्यादा महफूज समझा था। और इन तमाम बातों से साफ जाहिर होता है कि शैलजा की हत्या तुमने की थी और साठ लाख की उस रकम की खातिर की थी। अब मैं ये जानना चाहता हूँ वो रकम कहाँ है।
मैं बता चुका हूँ, रकम बैंक के लॉकर्स में थी और शैलजा जौहरी उसे निकाल कर मुझे धोखा देकर भाग गई। इंस्पेक्टर कई पल उसे घूरता रहा, फिर अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डाली और बोला, ओके ओके, तो मैं आखिरी मौका देने से पहले तुम्हारे इस झूठ को भी मैं चेक करा लेता हूँ। रकम कितने बैंक के लॉकर्स में थी? तीन, Syndicate Bank Court Road, Bank of Baroda और Canara Bank Jawahar building link road. किस नाम से? विक्रम ने सिले सिलेवार तीनों नाम भी बता दिए और शैलजा का रीटा ब्रिगेंजा वाला हुलिया भी बारीकी से बता दिया। इंस्पेक्टर ने कागज़ पर सब नोट करके अपने मातहत दो सब इंस्पेक्टरों को बुलाया और उन्हें ज़रूरी हिदायत देकर भेज दिया। विक्रम पहली बार मुस्कुराया। अब तुम्हें यकीन आ जाएगा कि मैंने ना तो झूठ बोला था और ना ही कोई मनगढ़ंत कहानी तुम्हें सुनाई थी। और मैं समझता हूँ ऐसा कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि शैलजा जौहरी की हत्या की जा चुकी है। अगर तुम्हें मेरी बात पर पूरा यकीन नहीं है तो बैंकों में चेक क्यों करा रहे हो? इसलिए कि मेरा उसूल है, बेगुनाह को सताओ मत और गुनाहगार के साथ पूरी सख्ती करो। मैं हर एक मुजरिम को हर इस बात का मौका ज़रूर देता हूँ कि वो खुद को बेगुनाह साबित करने की कोशिश कर सके। इससे मेरा अपना काम बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि ऐसी कोशिश या तो कामयाब होगी या फिर नहीं होगी, और जो भी नतीजा सामने आता है उसे अच्छी तरह जांच पड़ताल करके मैं अगली कार्रवाई में लग जाता हूँ। मेरे केस में अब तक तुमने क्या नतीजा निकाला है? अभी तो कोई ठोस नतीजा नहीं निकला। क्यों? इसलिए कि जितने तथ्यों की जानकारी मुझे है उनसे तुम्हारी कोई बात मेल नहीं खाती। इस बिना पर मैं कह सकता हूँ कि तुम झूठ बोल रहे हो, लेकिन जितने विश्वास के साथ तुम बातें कर रहे हो उससे लगता है तुम्हारी बातों में सच्चाई भी हो सकती है। खैर, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, जब तुम बेहोश थे हमने तुम्हारी तलाशी ली थी और तुम्हारी जेबों से एक लोडेड रिवॉल्वर और करीब पच्चीस हज़ार रुपये निकले थे। क्या ये दोनों चीज़ें तुम्हारी अपनी हैं? रिवॉल्वर मेरी अपनी है, लेकिन वो रकम शैलजा जौहरी की थी, विक्रम ने कहा और फिर कुछ याद करते हुए पूछा, जवाहर बिल्डिंग के बाहर मैं तो डंडा लगने से बेहोश हो गया था, उसके बाद क्या हुआ? मतलब मेरा मतलब है कि वहाँ कोई ख़ास बात तुमने या तुम्हारे किसी आदमी ने नोट की थी? मिसेस जौहरी का अभी जो हुलिया तुमने बताया था, ऐसी किसी औरत को तो हमने नहीं देखा। और जिस आदमी से तुमने कुछ कहा था उसे और तीन अन्य आदमी को दौड़ते हुए और दूर खड़ी एक पुलिस कार में सवार होकर भागते देखा था। वो वो नीली फिएट का पीछा कर रहा था?
विक्रम ने उत्सुकतापूर्वक पूछा। नहीं, उसके आगे एक सफ़ेद एम्बेसडर तेज़ी से जा रही थी। विक्रम सर से पाँव तक काँप गया। इसका मतलब शैलजा भागने में कामयाब हो गई थी। क्या हुआ? इंस्पेक्टर ने पूछा। कुछ नहीं, विक्रम कढ़ाता सा बोला। नीली फेट में कौन था? शैलजा उसी में सवार होकर भागी थी। इंस्पेक्टर ने बुरा समूह बनाया। तुम हर एक बात में उसे ही क्यों घसीट लाते हो? इसलिए कि सारे फसाद की जड़ वही औरत है। और तुम उसके चक्कर में क्यों फंस गए? पैसे के लिए। तुम्हारा मतलब साठ लाख की उस रकम के लिए? हाँ, लेकिन उस रकम को अपने पास रखने का मेरा कोई इरादा नहीं था। फिर मैं उस रकम सहित उसको शैलजा को यानी कि पुलिस के हवाले करके रकम पर घोषित इनाम पाना चाहता था। हो, मुझे अफसोस है, अगर तुम सच भी बोल रहे हो तो भी हालात को देखते हुए तुम्हारी इस बात पर कोई यकीन नहीं करेगा। विक्रम ने मुस्कुराने की कोशिश की। जब इंस्पेक्टर चमनलाल बताएगा कि मैंने इस बारे में कई घंटे पहले उसे इसकी पूर्व सूचना दे दी थी, तब भी नहीं। मुमकिन है इससे तुम्हारी नेक नियति साबित हो जाए, लेकिन कुल मिलाकर तुम्हारी स्थिति पर तो कोई खास फ़र्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि जो कहानी तुमने अब सुनाई है उसका कोई सबूत तो है नहीं तुम्हारे पास। जबकि शैलजा जौहरी की हत्या का जो इल्ज़ाम तुम पर लगाया जा रहा है वो ठोस तथ्यों पर आधारित है और उसे सही साबित करने के लिए एसआई गुप्ता, एसआई ठाकुर, राकेश महाजन और कामिनी महाजन समेत चार गवाह भी तुम्हारे खिलाफ मौजूद हैं। सॉलिड मोटिव भी था ही तुम्हारे पास। पोस्टमार्टम और बैलास्टिक एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट के मुताबिक भी जुर्म तुम पर ही साबित होता है। ये सब सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस हैं। तथ्यों और गवाहों के बयान में से भी इसकी पुष्टि होती है, इसलिए अपने आप में ठोस सबूत का दर्जा रखते हैं। और इसके विपरीत अपने बचाव में जो कहानी तुमने सुनाई है ना, वो एकदम लचर, बेबुनियाद और मनगढ़ंत है। बैंक में पूछताछ करने गए तुम्हारे माथा जब वापस आकर तुम्हें रिपोर्ट देंगे ना, तब तुम्हें पता चलेगा मेरी कहानी सही और दमदार है। इंस्पेक्टर कुछ नहीं बोला। उसके चेहरे पर व्याप्त भावों से जाहिर था कि इस मसले पर बहस करने में अब उसकी कोई दिलचस्पी नहीं थी। लगभग चालीस मिनट बाद बैंक से इंक्वायरी करने गए सब इंस्पेक्टर ने वापस आकर लौट कर जो रिपोर्ट्स दी, उससे वाकई विक्रम के छक्के छुड़ा दिए। तीन बैंक के संबंधित कर्मचारियों ने अपने रिकॉर्ड देखकर एक ही जैसे बयान दिए थे। किसी भी बैंक में अनीता खूबचंदानी या करुणा कपूर या मालती कश्यप नामक किसी औरत ने कोई लॉकर किराए पर नहीं लिया हुआ था। उनके कर्मचारियों के साथ साथ बैंक के गार्ड्स ने भी ये बताया था कि उस हुलिये वाली शैलजा का जो हुलिया विक्रम ने बताया था, कोई औरत उस रोज़ बैंक में नहीं आई थी।
इसके अलावा एक और बात जो बैंक से पता चली, वो अपने आप में और भी ज़्यादा चौंकाने वाली थी। मिसेस शैलजा जौहरी ने हिस्टोरिकल सोसाइटी की फाउंडर और प्रेसिडेंट की हैसियत से कई वर्ष से उन तीन बैंक में लॉकर किराए पर लिए हुए थे। विक्रम हतबुद्धि सा बैठा रहा। इस आखिरी चोट को बड़ी मुश्किल से वो बर्दाश्त कर पाया और फिर जब असलियत उसकी समझ में आई तो वो फैसला नहीं कर सका। चीखे चिल्लाए या अपनी बेवकूफ़ी पर पागलों की भांति अट्टहास लगाए। साठ लाख की वो रकम इस दौर में उसी अटैची में बिस्तर के नीचे उसके बेडरूम में ही पड़ी रही थी। शैलजा रकम लेकर, रकम साथ में लेकर ही आई थी और वो पूरे वक्त उसके अपने अधिकार में ही रही थी। प्रत्यक्षतः वो रकम पाँच सौ रुपये के नोटों की गड्डियों की शक्ल में थी, इसलिए कुल 120 गड्डियों ने ज़्यादा जगह नहीं घेरनी थी और शायद वो अटैची दोहरे तले वाली थी और तमाम गड्डियाँ निचले तले में ही रही थी। अटैची कितनी भारी थी, इस और ध्यान देने का ना तो उसे मौका ही मिला था और ना ही अब वो याद कर पा रहा था। विक्रम ने बारीकी से सोचा तो एक और नतीजा सामने आया। रेडियो खराब किया जाने से पहले शैलजा अपनी कथित मौत का समाचार नहीं सुन पाई थी और उसे इस बात का पूरा यकीन नहीं था कि पुलिस को उसकी तलाश नहीं रही थी। शैलजा को उसके द्वारा बताए जाने पर ही ये बात पता चली थी, क्योंकि निशा सिंह की हत्या और आग लगने का काम उसने अपनी इसी योजना के तहत किया था, इसलिए वो जानती थी कि निशा सिंह की जली लाश को उसकी अपनी लाश समझ लिया जाएगा। लेकिन वो यकीनी तौर पर जानना चाहती थी कि ऐसा समझ लिया गया था, यानी उसकी योजना कामयाब हो गई थी और साथ ही नोटों सहित गोल होने से पहले उसे इतना वक्त चाहिए था कि अपना हुलिया बदलकर खुद को दूसरी औरत से औरत में तब्दील कर चुके। दूसरी औरत रीटा ब्रिंगेंजा, उसकी गैर मौजूदगी में वो रकम लेकर आसानी से गोल हो सकती थी, लेकिन वो मक्कार औरत अपनी योजना को कामयाब बनाने के साथ साथ उसे शर्त या पैदली मात भी देना चाहती थी, इसलिए उसके बारे में पुलिस को गुमनाम टिप दे दी थी। वो नहीं चाहती थी कि विक्रम को पता चले कि बैंक के बारे में उसने झूठ बोला था, इसलिए बैंक में जाकर रकम निकालने का नाटक किया था। उसे आखिर तक शक करने का मौका न देने के विचार से वो सिंडिकेट बैंक की इमारत में गई, लेकिन बैंक के पास फटकने के बजाय इमारत में घूमकर वापस आ गई और फिर अपनी नेक नियति का यकीन दिलाने के लिए नोटों की गड्डियों की न सिर्फ झलक दिखाई बल्कि एक गड्डी निकाल कर उसके सामने नोट भी फड़फड़ा दिए और फिर जवाहर बिल्डिंग में जाकर पुलिस को उसके बारे में गुमनाम टिप दे दी। लेकिन इस मामले में एक चूक हो गई। वो ठीक उस वक्त इमारत से बाहर निकली जब उसके गुमनाम फ़ोन कॉल के जवाब में पुलिस विक्रम की छाती पर आ चढ़ी थी। इसकी वजह या तो पुलिस के वहाँ पहुँचने के समय का सही अनुमान न लगा पाना ही था या फिर विक्रम को जिस अंजाम की ओर उसने धकेला था उसे अपनी आंखों में से देखकर वो पूरी तसल्ली कर लेना चाहती थी। वजह चाहे जो भी थी, लेकिन उसकी इसी चूक ने विक्रम को इंस्पेक्टर चमनलाल को उसके पीछे लगा देने का मौका दे दिया था।
लेकिन इस बात की भी कोई गारंटी नहीं दी जा सकती थी कि चमन लाल उस फरेबी औरत को पकड़ने में कामयाब हो ही जाएगा। तुम्हारी कहानी पूरी तरह झूठी साबित हो चुकी है, इंस्पेक्टर ने उसे टोका। तुम अभी अपना जुर्म का इकबाल करने से इनकार करते हो? हाँ, विक्रम ने जवाब दिया, अभी मैं नाउम्मीद नहीं हुआ हूँ। हाँ, अब और कौन सी उम्मीद बाकी है? इंस्पेक्टर चमनलाल, तुम उम्मीद लगाए रहो, लेकिन जैसे ही रामनगर से पुलिस पार्टी तुम्हें लिवा ले जाने के लिए यहाँ आएगी, मैं तुमको उन लोगों के हवाले कर दूंगा। उठो। विक्रम खड़ा हो गया। उसे इंट्रोगेशन रूम से ले जाकर हवालात में बंद कर दिया गया था। नंगे फर्श पर बैठा विक्रम मन ही मन भगवान से इंस्पेक्टर चमनलाल की कामयाबी की प्रार्थना करने लगा। इसके अलावा और कुछ वो नहीं कर सकता था। तीनों कारें उसी प्रकार दौड़ती हुई शहर से बाहर जा पहुंची थी। हाईवे पर ट्रैफिक का खासा रश था। इसके बावजूद तीनों कारें इतनी तेज़ रफ्तार से दौड़ रही थी कि मानो वो रेस में हिस्सा ले रही थी। नीली फिएट की ड्राइविंग सीट पर बैठा जीन्स जैकेट वाला युवक नकली दाढ़ी मूछे और पगड़ी उतार चुका था। अब उसके खूबसूरत चेहरे पर फ्रेंच कट दाढ़ी और हल्की मूछें नजर आ रही थी। पिछले मोड़ पर अगली सीट की पुश्त के ऊपर से गुजरकर शैलजा भी अगली सीट पर आ बैठी थी। अब उसके शरीर पर स्कर्ट ब्लाउज़ की जगह जीन्स और शर्ट थी और ये लिबास उसने पिछली सीट के नीचे फर्श पर बैठकर चेंज किया था और ये लिबास पिछली सीट पर पड़ी दो अटैचियों में से एक से उसने निकाला था। उस अटैची में उसी के माप के विभिन्न पोशाकें और रोज़मर्रा के इस्तेमाल की व्यक्तिगत चीज़ें भरी हुई थीं। वो अटैची देखने में लगभग वैसी ही थी जैसी कि जवाहर जवाहर बिल्डिंग से निकलते वक्त उसके पास थी। उस अटैची से नोटों की गड्डियां निकाल कर वो पिछली सीट के नीचे फर्श पर बिछे कारपेट के नीचे सफाई से छुपा चुकी थी। फिर उस खाली अटैची में अपना स्कर्ट, ब्लाउज़ और अपने साथी द्वारा उतारी गई नकली दाढ़ी मूछें और पगड़ी रखकर अटैची को मोड़ पर कार घुमाते ही खिड़की से सड़क के किनारे घने पेड़ों पर फेंक दिया था। पुलिस द्वारा पीछा किए जा रहा होने के बावजूद वो पूर्णतया शांत और सामान्य थी। इसके बरक्स उसका साथी परेशान और घबराया हुआ था। पता नहीं वो कहाँ गायब हो गई। रियर व्यू मिरर पर निगाहें जमाता हुआ वो बड़बड़ाया। क्या हुआ जोसेफ डार्लिंग? शैलजा ने पूछा। अरे वो सफ़ेद एम्बेसडर वाली वो छोकरी पीछे ही कहीं रुक गई, पता नहीं क्या हुआ, और अब पुलिस की कार हमारे पीछे है। होने दो, जिस तरह पुलिस हमारे पीछे पड़ी हुई है उसे देखकर बचकर भाग पाना असंभव है, लेकिन अगर वो ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं तो साइड तो उन्हें दे देना, पर स्पीड कम करने के बजाय बढ़ते रहना। फिर भी अगर वो हमें पकड़ लेते हैं तो घबराना बिल्कुल मत। हुँ? हर एक बात का नपा तुला सही जवाब देना। हम लोग आसानी से साबित कर सकते हैं कि हम कौन हैं। वो सब तो ठीक है, लेकिन पुलिस अचानक तुम्हारे पीछे इस तरह क्यों पड़ गई?
इसमें भी उसी हरामजादे की शिकायत या शरारत होगी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा करेगा, लेकिन सादा लिबास में जवाहर बिल्डिंग के बाहर पहले से ही पुलिस की मौजूदगी से जाहिर है उसी का ये काम होगा। तब तो सफ़ेद एम्बेसडर वाली लड़की भी उसी की साथिन होनी चाहिए। ये तुम कैसे कह सकते हो? जब तुम कॉन्टेसा में जवाहर बिल्डिंग पहुंची थी, उसके कुछ ही सेकंड बाद ही वो लड़की आ पहुंची थी और अपनी कार में ही रहकर इंतज़ार कर रही थी। हम्म आई सी, तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल सही है। ये वही लड़की होनी चाहिए जिसे विक्रम ने फटकार कर अपने फ्लैट से भगा दिया था। वो हमारा पीछा करते हुए यहाँ तक आ पहुँची थी। तभी फिश की तेज़ आवाज़ हुई और कार गहरा झोल खाती हुई बाईं ओर जाने लगी। पंचर हो गया? हाँ, जोसेफ कार पर काबू पाने बनाए रखने के लिए स्टेयरिंग से संघर्ष करता हुआ बोला। उसने एक्सीलेटर से पैर हटाकर गियर न्यूट्रल में डाल दिया था और ब्रेक पेडल को दबाए जा रहा था। फिर तेज झटके के साथ रुक गई। दोनों कार से बाहर आ गए। पुलिस कार उनके ठीक सामने आ रुकी। उसकी ओर ध्यान न देकर वो फिएट के दाएं ओर के पिछले व्हील का निरीक्षण करने लगा। पुलिस कार से इंस्पेक्टर चमनलाल अपने दो मातहतों सहित नीचे उतरा और लपकता हुआ उनकी ओर बढ़ा। जोसेफ स्पेयर व्हील निकालने के लिए डिक्की खोल रहा था। बारी बारी से गौर से उन्हें देखता चमनलाल भारी असमंजस में पड़ गया था। आदमी उसके लिए नितांत अपरिचित था। शैलजा का चेहरा भी वो पहले ढंग से नहीं देख पाया था। स्कर्ट ब्लाउज के स्थान पर उसे जीन्स और शर्ट पहने देखकर उसे लगा कहीं वो गलत कार का पीछा तो नहीं कर रहा था। स्कर्ट वाली और इस औरत में सिर्फ बालों के रंग और स्टाइल में ही समानता नजर आ रही थी। ठहरो, वो बोला। जोसेफ ने ऐसा जाहिर किया कि मानो पहली बार उसे देख रहा था। कहिए, उसने गुआनी अंदाज में बोला। चमनलाल ने अपना परिचय देकर पूछा, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? सलीमपुर से। क्यों? जाना कहाँ है? कंचनगढ़। रहते कहाँ? पंजिम, गोवा। नाम? जोसेफ ब्रिंगेंजा। और आपके साथ ये महिला कौन है? हमारा वाइफ रीटा ब्रिंगेंजा। लेकिन आप ये सारा पूछताछ क्यों कर रहा है? आप दोनों सलीमपुर में साथ साथ रहे थे? यस। कहाँ? Hotel Mayur link road. उस होटल में कब आकर ठहरे थे? यही पाँच रोज़ पहले। किस लिए? घूमने फिरने के लिए। तो आप लोग टूरिस्ट हैं? यस। सलीमपुर में किसी को जानते हो? नहीं। कंचनगढ़ में? वहाँ भी नहीं। और ये कार आपकी अपनी है? नहीं, सलीमपुर से किराए पर ली गई है। ओके, ड्राइविंग लाइसेंस है? यस, दिखाइए। आखिर बात क्या है, क्यों तुम हमसे इतना पूछताछ कर रहा है? वो भी बता दिया जाएगा, पहले ड्राइविंग लाइसेंस तो दिखाओ।
जोसेफ पर झल्लाट सवार होने लगी थी। तुम अपना आइडेंटिफिकेशन नहीं दिखाएगा? चमनलाल ने अपना परिचय पत्र निकाल कर उसे दिखाया। जोसेफ ने अपना ड्राइविंग लाइसेंस निकाल कर उसे दे दिया। चमनलाल ने देखा, लाइसेंस जोसेफ ब्रिंगेंजा के नाम पंजिम से इशू किया गया था और उस पर उसी की फ़ोटो लगी हुई थी। उसने ड्राइविंग लाइसेंस लौटाते हुए पूछा, आपके पास ऐसा कोई सबूत है जिससे पता चले कि आप दोनों मयूर होटल से में ठहरे थे? जोसेफ ने होटल का बिल उसे दे दिया। बिल से साफ जाहिर होता था कि मिसेज और मिस्टर ब्रिंगेंजा पाँच रोज़ पहले होटल में आकर ठहरे थे और उन्होंने उसी रोज़ होटल छोड़ा था। चमनलाल ने बिल लौटा दिया। हाँ, आप भी कार चलाती है मैडम? हाँ, क्यों? लाइसेंस दिखाएंगी? श्योर। शैलजा मुस्कुराई और अपने हैंडबैग से लाइसेंस निकाल कर दे दिया। लाइसेंस महीना भर पहले पंजिम में रीटा ब्रिंगेंजा पत्नी श्री जोसेफ ब्रिंगेंजा के नाम से इशू किया गया था और उस पर उसी औरत की फ़ोटो लगी थी। चमनलाल के चेहरे पर गहरे विचारपूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। वो समझ नहीं पा रहा था ये सारा चक्कर है क्या। तुम्हारा तसल्ली हो गया मैन? जोसेफ ने पूछा। चमनलाल ने लाइसेंस लौटा दिया। अभी नहीं, आप लोग इतनी तेज़ रफ्तार से कार क्यों दौड़ा रहे थे? हमें जल्दी पहुंचना था। आ, तुम फास्ट ड्राइविंग के लिए चालान करना चाहता है तो करो, हम अभी फ़ाइन दे देगा। आप इस कार में बैठे जवाहर बिल्डिंग के बाहर क्या कर रहे थे? चमनलाल ने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। अपनी वाइफ का इंतज़ार, ये पास ही शॉपिंग करने गया था। ये जवाहर बिल्डिंग में नहीं गई थी? क्या करने? कंचनगढ़ के उस होटल में फ़ोन करने जहां हम लोगों को ठहरना है। हम्म, तो उस वक्त तो ये स्कर्ट ब्लाउज़ पहने थी। शैलजा खिलखिलाकर हंस दी। स्कर्ट ब्लाउज़ और मैं? आपको धोखा हुआ इंस्पेक्टर, ये लिबास मैंने बारह साल की उम्र में ही पहनना छोड़ दिया था। उस वक्त तुम्हारे हाथ में एक अटैची थी, वो कहाँ है? कार में। मैं उस अटैची को देखना चाहता हूँ। It is too much inspector, I can't tolerate it any more, Joseph झल्ला कर बोला। Take it easy darling, I will show you inspector. उसने कार की पिछली सीट पर पड़ी दोनों अटैचियों में से एक बाहर निकाली और बोनट पर रख कर खोल दिया। चमनलाल ने देखा, विभिन्न प्रकार की जनाना पोशाक के अलावा उनमें कुछ नहीं था। वो चकरा गया। अटैची देखने में वैसी ही नज़र आती थी जैसा कि उसने जवाहर बिल्डिंग के बाहर उस औरत के हाथ में देखी थी। उसने दूसरी अटैची भी खुलवा कर चेक की, उसमें मर्दाना कपड़े भरे हुए थे।
इन लोगों के पास हर सवाल का सही जवाब था, चमनलाल सोच रहा था, और हर एक जवाब की पुष्टि करने वाला सबूत भी मौजूद था। इसके बावजूद उन पर वो यकीन करने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उसे विक्रम पर पूरा भरोसा था। विक्रम ने खामखा उसे इनके पीछे दौड़ने के लिए नहीं कहा। इस मामले में ज़रूर कोई गड़बड़ थी जो कि फ़िलहाल उसकी समझ में नहीं आ रही थी। आप लोगों की शादी कब हुई? छः साल पहले। कहाँ? बम्बई में। शादी से पहले आप कहाँ रहती थी मैडम? बम्बई में। कहाँ? उसने दादर के इलाके का एक पता बता दिया। चमनलाल समझ चुका था कि इस पूछताछ से कुछ हासिल नहीं होगा। इस औरत को विक्रम के सामने पेश करने से ही किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकता है। आप विक्रम खन्ना नामक किसी आदमी को जानती हैं मैडम? उसने पूछा। नहीं, कौन है वो? वो सलीमपुर का रहने वाला है और उसने आप दोनों के खिलाफ रिपोर्ट लिखाई है। चमनलाल झूठ का सहारा लेकर बोला, आपने उसे लाखों रुपए के लिए ठगा है। झूठ है, बकवास है, जोसेफ चिल्लाया। इस नाम के किसी आदमी को हम नहीं जानते। हो सकता है आपकी बात ठीक हो, लेकिन आप लोगों के खिलाफ जो रिपोर्ट लिखाई गई है, इस वजह से हम आप पर कार्रवाई करने के लिए मजबूर हैं। आपको हमारे साथ चलना होगा। कहाँ? सलीमपुर पुलिस हेडक्वार्टर्स में। और अगर हम इनकार कर दें तो? तो इस केस में हमें आपके साथ ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। वे दोनों एक पल के लिए विचलित प्रतीत हुए। फिर जोसेफ विवश स्वर में बोला, ठीक है, हम व्हील चेंज करके तुम्हारे साथ चलेगा। नहीं, मतलब आप दोनों हमारे साथ चलेंगे। मेरा आदमी व्हील चेंज करके कार ले आएगा। लेकिन हमें अपनी ही कार में चलेगा, जोसेफ जिद भरे स्वर में बोला। इसमें देर लगेगी। देर तो हमें पहले ही हो चुकी है। आप लोगों को हमारे साथ चलने में ऐतराज़ क्यों है? शैलजा मुस्कुराई। पुलिस कार में चलने से हमें लगेगा कि हम मुलजिम हैं और हमको गिरफ्तार करके ले जाया जा रहा है। ठीक है, हम भी आपकी ही कार में चलेंगे। चमनलाल ने माथतों चमनलाल के माथतों ने फेट का व्हील चेंज कर दिया। जोसेफ ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और शैलजा उसकी बगल में। चमनलाल अपने एक माथत सहित पिछली सीट पर बैठ चुका था। जोसेफ वापस सलीमपुर की ओर कार ड्राइव करने लगा और पुलिस कार फिएट का अनुसरण करने लगी। अलका भार्गव जो ही मोड़ पर पहुंची, नीली फिएट की पिछली खिड़की से बाहर फेंकी गई अटैची पर उसकी निगाह पड़ गई। उसने फ़ौरन पहचान लिया, अटैची वही थी जिसे जवाहर बिल्डिंग से बाहर निकलती शैलजा जौहरी के हाथ में उसने देखा था। उसने फ़ौरन साइड में कार रोक ली। पुलिस कार तेज़ी से उसकी बगल से आगे गुजर गई। अलका कार से उतरकर सड़क के सिरे पर खड़े पेड़ों के पास उस स्थान पर पहुंच गई जहां अटैची को गिरती देखा था। अटैची उसे नज़र नहीं आई। दूसरी तरफ ढलान पर घनी झाड़ियाँ उगी हुई थी। अलका झाड़ियों में घुसकर खोजने लगी।
पूरे 25 मिनट की कोशिश के बाद आखिरकार उसे कामयाबी मिल ही गई। उसने अटैची खोलकर देखी, वो खाली थी। गौर से देखने पर उसे पता चला कि अटैची दोहरे तले वाली थी। उसने नकली तले के ऊपर खींचा। नीचे स्कर्ट, ब्लाउज, दाढ़ी, मूछ और पगड़ी रखे थे। स्पष्ट था, शैलजा कार में अपना लिबास चेंज कर चुकी थी और दाढ़ी, मूछ और पगड़ी से जाहिर था कि जवाहर बिल्डिंग के सामने नीली फिएट की ड्राइविंग सीट पर जिस युवक को बैठे उसने देखा था वो वास्तव में सिख नहीं था, बल्कि इस तरह चेहरे का हुलिया बदला हुआ था अपनी असलियत छुपाने के लिए। अलका को ये समझते देर नहीं लगी कि अटैची को खाली करके इस ढंग से फेंकने और शैलजा और उसके साथी साथी द्वारा हुलिया बदलने की बड़ी वजह पुलिस द्वारा पीछा किया जाना ही था। अटैची के निचले तले में अनुमान था नोटों की गड्डियाँ होनी थी, जिन्हें इससे निकाल कर कार में कहीं छुपा दिया गया था। वे दोनों इस तरह पुलिस को चकमा देना चाहते थे। अलका ने अटैची बंद करके अपनी कार की पिछली सीट के नीचे डाली और ड्राइविंग सीट पर जा बैठी। तभी उसे सामने से नीली फिएट और पुलिस कार आगे पीछे आती दिखाई दी। दोनों कारें तेज़ी से गुजर गईं। फिएट की पिछली सीट पर बैठे दो आदमियों पर नज़र पड़ते ही वो समझ गई कि शैलजा उसके साथी पुलिस के हाथों पकड़ चुके हैं। बड़ी भारी राहत महसूस करके अलका ने अपनी कार घुमाई और उनका पीछा करने लगी। पुलिस हेडक्वार्टर्स में पहुंचते ही चमनलाल को विक्रम द्वारा भिजवाया गया मैसेज मिल गया। उसने link road police station phone किया। फिर फ़ौरन जोसेफ और तथाकथित रीटा ब्रिंगेंजा को उसी प्रकार नीली फिएट में साथ लिए लिंक रोड पुलिस स्टेशन की ओर रवाना हो गया। करीब बीस मिनट बाद पुलिस स्टेशन के एक कमरे में जोसेफ, शैलजा, चमनलाल, वहीं इंस्पेक्टर और विक्रम बैठे थे। चमनलाल के कहने पर विक्रम की हथकड़ियाँ खुलवा दी गई थी। विक्रम के चेहरे पर विजयी भाव थे। जोसेफ नर्वस नज़र आ रहा था और शैलजा शांत और सामान्य थी। आप इस आदमी को जानती हैं मैडम? चमनलाल विक्रम की ओर इशारा करके उससे पूछा। नहीं, इसे तो मैं पहली बार देख रही हूँ। ये झूठ बोलती है इंस्पेक्टर, ये वही औरत है। विक्रम बोला। जिसने तुम्हें ठगा था? हाँ। तुम्हें पूरा यकीन है? बेशक मैं इसे अच्छी तरह जानता हूँ। ये बैंक मैनेजर जय नारायण जौहरी की विधवा शैलजा जौहरी है। तुम्हें वहम हुआ लगता है, चमनलाल बोला। इसका नाम रीटा ब्रिंगेंजा है, ये गोवा की रहने वाली है और ये जनाब इसके पति जोसेफ ब्रिंगेंजा है। विक्रम ने शैलजा को घूरा। हो, तो ये चक्कर है, इसलिए तुमने रीटा ब्रिंगेंजा नाम रखना पसंद किया था, क्योंकि तुम अपने लिए एक पति का इंतज़ाम भी पहले ही कर चुकी थी। इंस्पेक्टर, शैलजा बोली, इस तरह एक अजनबी से मेरी बेइज्जती कराने का कोई हक आपको नहीं है। मैं कौन हूँ आपको बता चुकी हूँ।
क्या तुम साबित कर सकते हो ये शैलजा जौहरी है? चमन लाल ने पूछा। अगर ये अकेली होती ना तो साबित करना थोड़ा मुश्किल होता, लेकिन अब आसानी से साबित किया जा सकता है, विक्रम ने कहा और जोसेफ की ओर इशारा करके बोला, इसे पाँच सात हाथ जमवाओ, खुद ही बता देगा ये औरत कौन है। क्या क्या बकवास है ये? जोसेफ गुर्राया। साफ साफ बताओ विक्रम, किस्सा क्या है? चमनलाल ने पूछा। ठीक है ठीक है। विक्रम ने शुरू से आखिर तक अपने ढंग से सारा किस्सा दोहरा दिया, एसआई गुप्ता पर किए गए हमले के लिए निशा को जिम्मेदार ठहराते हुए। विक्रम ने बयान के आधार पर उस इंस्पेक्टर ने जो छानबीन कराई थी उसने भी चमनलाल को बता दिया। इंस्पेक्टर के कहने के ढंग से साफ जाहिर था कि विक्रम की कहानी पर उसे ज़रा भी यकीन नहीं था। चमनलाल के चेहरे पर गहन असमंजसतापूर्ण भाव थे। तुम्हारी कहानी वैसे दिलचस्प है विक्रम, वो हिचकिचाता सा बोला, लेकिन इसे सही साबित करने के लिए कोई सबूत तुम्हारे पास नहीं है। ये ये औरत ही शैलजा जौहरी है, विक्रम बोला। ये साबित करने का एक तरीका तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, दूसरा तरीका है, इससे उन लोगों के सामने पेश करो जो शैलजा जौहरी को अच्छी तरह जानते हैं। और दो नाम मैं तुम्हें बता सकता हूँ, राकेश महाजन और उसकी बहन कामिनी महाजन, और तीसरा आदमी है रामनगर पुलिस का एसआई गुप्ता, जिसने उस रात टॉर्च की रोशनी इसके चेहरे पर डाली थी और इसके फिंगरप्रिंट से भी साबित हो जाएगा। इंस्पेक्टर, जोसेफ बोला, हम और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम जा रहे हैं। Come on darling. तभी दरवाजे पर हौले से दस्तक दी गई। फिर एक हैंड हेड कांस्टेबल भीतर दाखिल हुआ। सर, एक लड़की आई है, उसका कहना है कि पुलिस हेडक्वार्टर से आए ऑफिसर से फ़ौरन मिलना चाहती है। ठीक है, भेज दो, चमनलाल बोला। अलका भार्गव ने अंदर प्रवेश किया। उसके कंधे पर हैंड बैग लटका हुआ था और हाथ में भी अटैची थी। हम जा सकते हैं इंस्पेक्टर? इन्हें जाने मत देना इंस्पेक्टर, अलका ने जल्दी से कहा। ये औरत ही सारे फसाद की जड़ है। फिर विक्रम से पूछा, तुम ठीक हो ना? हैरानी से उसे ताकते विक्रम ने धीरे से सर हिलाकर हामी भर दी। तुम कौन हो और क्या चाहती हो? चमनलाल ने पूछा। अलका मुस्कुराई, मैं वही हूँ जिसने सफ़ेद एम्बेसडर में जवाहर बिल्डिंग से नीली फिएट में सवार इन दोनों का पीछा किया था। उसने हाथ में पकड़ी अटैची हिलाई और इसकी वजह से मुझे रास्ते में रुकना पड़ा था और फिर वापसी में भी आप लोगों का पीछा किया और यहाँ पहुँचने में देर इसलिए हो गई क्योंकि पुलिस हेडक्वार्टर से मुझे ये पता लगा कि आप यहाँ आ गए हैं। तुम्हारा इन सबसे क्या ताल्लुक़ है?
आ, अलका ने अटैची मेज़ पर रख दी। इसे खोल कर देखिए। चमन लाल के संकेत पर जोसेफ और शैलजा पुनः बैठ चुके थे। उसने अटैची खोली। ये तो खाली है। ये दोहरे तले वाली है। ओह! चमन लाल ने नकली ताला उप नकली नकली तला ऊपर उठाया। नीचे रखी चीज़ों पर नज़र पड़ते ही उसकी आंखें सुकड़ गई। फिर कड़ी निगाहों से उन दोनों को घूरा और फिर अलका की ओर देखा। यह अटैची तुम्हें कहाँ मिली? अलका ने सब बता दिया। ये अटैची हमारी नहीं है, जोसेफ ने प्रतिवाद किया। ये लड़की झूठ बोल रही है। बको मत, चमनलाल पुलिसिया लहजे में बोला और फिर अलका से पूछा, तुम इन दोनों को जानती हो? ये आदमी सिख वेश में जवाहर बिल्डिंग के बाहर इस औरत का इंतज़ार कर रहा था, अलका ने जवाब दिया। और ये औरत इसी अटैची को लेकर बाहर निकली थी। लेकिन ये औरत है कौन? इस वक्त ये वो नहीं है जो कि असल में है। अपना हुलिया तब्दील करके दूसरी औरत बन चुकी है। असल में ये है कौन? बैंक मैनेजर जय नारायण जौहरी की विधवा शैलजा जौहरी। वहाँ मौजूद हर एक आदमी चौंक गया। शैलजा पर कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। उसका चेहरा पूर्ववत भावहीन था। विक्रम घोर अविश्वासपूर्वक अलका को देखे जा रहा था। तुम इसे जानती हो? चमनलाल ने पूछा। नहीं, लेकिन मैं इसे पहचानती अच्छी तरह से हूँ। मतलब? अलका ने अपने हैंडबैग से फ़ोटोज़ का मोटा लिफाफा निकाल कर मेज़ पर डाल दिया। इन्हें देख लीजिए, मतलब समझ में आ जाएगा। सबकी निगाहें लिफाफे पर जम गई। चमनलाल एक एक करके सिलसिलेवार फ़ोटो देखने लगा। अंत में उसने पहला और आखिरी फ़ोटो उठाकर शैलजा को दिखाया। ये दोनों फ़ोटोज़ तुम्हारी हैं? शैलजा के चेहरे पर पराजय के भाव साफ नजर आ रहे थे। इसके बावजूद वो मुस्कुराए। ऐतराज़ ना हो तो मैं एक सिगरेट पी सकती हूँ? ज़रूर। शैलजा ने गोद में रखा अपना हैंडबैग खोला। सिगरेट का पैकेट निकाल कर बैग में माचिस ढूंढने लगी। फिर अचानक हाथ बाहर निकाला। फ़ौरन कोई चीज़ मुंह में डाली। नहीं! विक्रम उसकी ओर झपटा। तब तक शैलजा मुंह में पड़ी चीज़ को दांतों में से दबा चुकी थी। डॉक्टर को बुलाओ, उसने जहर खा लिया है, विक्रम चिल्लाया। शैलजा का चेहरा दर्द से विकृत होने लगा था। हाथ से सिगरेट का पैकेट छूट गया। शरीर ऐंठ रहा था। गोद में रखा बैग नीचे लुढ़क गया था। बदहवास सा इंस्पेक्टर टेलीफोन उपकरण पर नंबर डायल कर रहा था। शैलजा के होठ नीले पड़ रहे थे। चंद एक पल और तड़पने के बाद उसका सर बाएं कंधे पर जा टिका। शून्य में अपलक ताकती आंखों में जीवन ज्योति बुझ चुकी थी।
विक्रम को शैलजा के शब्द याद आ गए। पुलिस हाँ, मुझसे कुछ नहीं कबूलवा सकेगी। मैंने ज़िंदगी को शान से जिया है और उसी शान से इसे ख़त्म भी कर दूंगी। उसने जो कहा था साबित कर दिखाया। विक्रम गहरी सांस लेकर रह गया था। जोसेफ ने बताया कि वो एक जालसाज था। शैलजा उसे अच्छी तरह जानती थी। उसने उसी रोज़ सुबह ब्यूटी पार्लर जाने से पहले फ़ोन पर अपनी सारी योजना उसे बता दी थी। फिर पार्लर से सीधी उसके पास जा पहुंची थी। उसी के कहने पर उसने दो जाली ड्राइविंग लाइसेंस और होटल का बिल तैयार करवाया था। फिर उसी की योजना के मुताबिक किराए की कार लेकर जवाहर बिल्डिंग के सामने इंतज़ार करने जा पहुंचा था। उसने बता दिया कि सारी रकम फिएट में फर्श पर कारपेट के नीचे छुपी थी। रकम निकाल ली गई। पूरे साठ लाख रुपए थे, पाँच सौ रुपये के नोटों की एक सौ बीस गड्डियाँ। जोसेफ को हिरासत में ले लिया गया। जब उसे हवालात ले जाया जा रहा था तो विक्रम ने कहा, तुम्हारी तकदीर अच्छी थी, बच गए, वरना मतलब निकल जाने के बाद इस औरत ने तुम्हें भी ठिकाने पर लगा देना था। फिर भी मुझे उसकी मौत का बेहद अफसोस है। वो औरत बेमिसाल थी, जोसेफ ने रुंधे स्वर में कहा। वो सर झुकाए चला गया। अलका ने विक्रम को टरहोका लगाया। और तुम्हारा अपनी तकदीर के बारे में क्या ख्याल है? हम्म, करीब करीब दगा ही दे गई थी, विक्रम ने कहा और फिर चौंका फिर चौंका और हैरानगी से पूछा, लेकिन ये फ़ोटो तुमने कहाँ खींची और ये आइडिया आया कैसे? बड़ी लंबी कहानी है, फिर भी कुछ तो बताओ। अलका के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। सब कुछ बताऊंगी, लेकिन अभी नहीं। फिर एकांत में फुर्सत से बताए जाने वाली बातें हैं। कम से कम इतना तो बता दो कि तुमने मेरे लिए ये सब किया क्यों? तुम्हें हासिल करने के लिए, अलका ने धीमे स्वर में बेशर्मी से जवाब दिया। विक्रम को उस पर गुस्सा नहीं आया, वो मुस्कुराने पर विवश हो गया। चमनलाल रकम को सील करा चुका था तो विक्रम उसके पास पहुंचा। मीर मुश्ताक अली पठानकोट वाला आपकी खिदमत में हाजिर है जनाब, वो स्वर बदल कर बोला। चमनलाल ने चौंक कर उसे घूरा। ओह, तो तुम ही थे, मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था। विक्रम हंसा। अब तो समझ गए मेरे लिए क्या हुक्म है। मेरी समझ में नहीं आता तुम्हें इस बखेड़े में पड़ने की क्या ज़रूरत थी। जवाब में विक्रम ने सूजी के ऑपरेशन के बारे में बता दिया। हम्म, तब तो फ़ोन पर पठानकोट वाला को दिया गया अपना वादा ज़रूर और जल्दी ही निभाना पड़ेगा, चमनलाल ने कहा और फिर विचारपूर्वक बोला, एसआई गुप्ता पर हुए हमले के बारे में तुमने जो बताया था तो वो वास्तव में सही है? हाँ, उसके हमलावर को अपने किए की सज़ा मिल चुकी है। कौन था वो? चमनलाल ने जानबूझकर पुनः पूछा। विक्रम मुस्कुराया। निशा सिंह, उसने कहा और अलका की बाँह थामे अपनी कार की ओर उसकी कार की ओर बढ़ गया। चमनलाल उसे घूरता रहा, लेकिन हालात को देखते हुए उसके इस जवाब पर यकीन न करने की कोई वजह उसे नज़र नहीं आ रही थी।